Hello, तो मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं Dinesh-Lifestyle चैनल। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो ये है कि मैं कौन से कौन से गियर्स यूज़ करता हूँ मेरी टूरिंग के टाइम पे। जैसे कि आप लोग जानते हैं मैं इंटरसेप्टर चलाता हूँ, तो इन सब के बारे में आज हम बात करने हैं, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं। ये है मेरे सारे गियर्स और इनमें से कुछ कुछ है मेरे जुगाड़, तो एक एक करके मैं आपको सब बताता हूँ। तो ये है मेरा गॉड्स का गोस्ट बैग। तो ये मेरी बहुत हेल्प करता है जो भी मुझे सामान इसमें रखना होता है। इसमें बहुत सारे पॉकेट्स हैं और सबसे अच्छी बात ये है कि ये हमेशा पीछे से ही खुलता है, इसमें कोई आगे जिप नहीं है। जैसे कि आप देख रहे हैं दो साइड में पॉकेट्स हैं, जिसमें मैं एक में अपने गॉगल्स रखता हूँ और सेकंड में मैं मेरा चार्जर रखता हूँ। और जो बीच का जो कंपार्टमेंट है उसमें बहुत स्पेस है, मैं आराम से इसमें एक हफ्ते का अपना सामान रख लेता हूँ। जी हाँ, मैं ज़्यादा सामान तो यूज़ करता नहीं। सो ऊपर अगर आप कंपार्टमेंट देखेंगे तो मैं उसमें अपना वॉलेट रखता हूँ। उसके बाद बहुत सारे कंपार्टमेंट्स हैं जिसके अंदर आप अपने डॉक्यूमेंट, गाड़ी के पेपर या फिर और भी कोई दूसरी चीज़ें रख सकते हैं। साइड में भी दो पॉकेट्स है, अगर आपको कुछ अपना सैनिटाइज़र या फिर कुछ और रखना है तो आप रख सकते हैं। और ये जो ज़िप वाला पॉकेट है इसके अंदर आप कॉइन्स रख सकते हैं या फिर अपना पेन ड्राइव हो गया, हार्ड ड्राइव हो गया, या फिर आप अपनी कोई भी कैमरा से रिलेटेड चीज़ें रखना चाहे तो रख सकते हैं। ये केबल्स के मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है। फिर साइड में बहुत सारे छोटे छोटे पॉकेट्स हैं, ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है आप। तो अगर आप लैपटॉप कैरी कर रहे हैं तो इसके लिए भी यहाँ पे प्रॉपर एक कंपार्टमेंट दिया हुआ है। ये आपका बहुत सेफ रहेगा, प्रॉपर आपके बैग पे चिपका रहेगा। और ये सारी चीज़ों की डिटेल्स मैं नीचे भी डाल दे रहा हूँ, अगर आप लोग कोई देखना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप नीचे जाके देख सकते हैं कि मैं कौन से कौन से गियर्स प्रॉपर मैंने लिस्ट डाउन करके रखे हुए हैं। उसके बाद जो मेरा सबसे फेवरेट और सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो भी लोग हेलमेट लेते समय ध्यान दें, प्लीज़ ऐसा हेलमेट ले जो बहुत अच्छी सेफ्टी आपको प्रोवाइड करता हो, because helmet हमेशा एक ही बार लिया जाता है, ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है और इसकी वैल्यू तब पता चलती है जब एक्सीडेंट होता है। सो ये डबल डी रिंग वाला है। सो इसमें मैं आपको बताता हूँ ये कैसे लॉक होता है। तो पहले एक रिंग के अंदर से स्ट्रिप जाती है, फिर सेकेंड रिंग के अंदर से वो वापस आ जाती है, एंड then उसमें एक बटन है जिसमें से आप अपने आप को लॉक कर सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो एक्सीडेंट होने के बाद डायरेक्ट ये ओपन नहीं होता। पीछे साइड में ये रिफ्लेक्टर है और ये आप देख सकते हैं पूरे सर्टिफिकेशंस। और ये मैंने लार्ज साइज़ का लिया हुआ है और कुछ स्टिकरिंग मैंने की हुई है। और इस हेलमेट की सबसे अच्छी बात ये है ना कि इसमें वेंटिलेशन बहुत अच्छा है। पीछे जो ये वेंटिलेशन के लिए होल्स है, सो इससे क्या होता है, एयर पूरी पास होकर के बाहर निकल जाती है। ये सो सामने ये दो ग्रिल्स है और बीच में है MT का 3D kind of logo, so वो बहुत अच्छा लगता है। ये पिन लॉक रेडी भी है, सो अगर आपको कभी कोई पिन लॉक वाइजर लगाना हो तो बहुत अच्छा है।
और आप जैसे कि देख सकते हैं कि आप इसमें गोप्रो भी माउंट बहुत अच्छे से कर सकते हैं और इसमें भी वेंटिलेशन के लिए बहुत अच्छा है। और उसके बाद बहुत अच्छी चीज़ है इसमें नोज़ प्रोटेक्शन के लिए भी है, नोज़ गार्ड है। तो अगर आपका नोज़ गार्ड अगर ख़राब हो जाता है तो आप इसे रिप्लेस भी कर सकते हैं। सो ये प्रॉपर रिमूव होता है। एंड अगर आपको वाइज़र चेंज करना हो, जैसे किसी को रेडियम वाइज़र लगाना हो, तो इसमें क्या होता है, इसमें आप पूरा वाइज़र भी आप चेंज कर सकते हैं। और वाइज़र भी ये एंटी फॉग वाला है, तो ठंड के टाइम पे आपको ज़्यादा फॉग नहीं मिलेगा आपके वाइज़र पे। और ये पूरा डिटैचेबल है, आप इसमें से बटन दबा करके करेंगे तो पूरा ये रिमूव हो जाता है, तो आप दूसरा भी वाइज़र लगा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ये पहन करके दिखाता हूँ। सो प्लीज़ अगर आप लोग हेलमेट यूज़ करते हैं तो आप Balaklava यूज़ करें, तो ये ऑलमोस्ट आपकी एक साल हेलमेट की लाइफ को बढ़ा देगा। जो भी आप हेलमेट लेंगे प्लीज़ उसे थोड़ा सा लो साइज़ का लीजिएगा, because क्या होता है इसके अंदर जो कुशनिंग होती है बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में एकदम हार्ड होती है। सो जैसे जैसे आप यूज़ करेंगे सॉफ्ट होती जाएगी। तो अगर आप थोड़ा सा छोटा साइज़ का लेंगे तो बेनिफिट क्या होगा, ये स्टार्टिंग में थोड़ा आपको पैक फील करेगा, लेकिन उसके बाद ये काफ़ी लंबे समय तक आपको एक स्टडी लुक देगा। और ये साइड व्यू है। मुझे नीचे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लग रहा है ये हेलमेट। ये प्रॉपर आपके वेंटिलेशन के लिए। और ये है मेरे दूसरे हेलमेट्स जो मैं सिटी <laughs> में यूज़ करता हूँ। ये मुझे रॉयल एनफील्ड की तरफ से ही मिला था जब मैंने बाइक खरीदी थी, तो उसके साथ में मुझे एक मिला था और एक मैंने उसको परचेज़ किया था। सो जो मरून कलर का है वो मैंने परचेज़ किया था। तो उससे पहले मैं बता देता हूँ कि ये इसकी ओपनिंग कैसे है। ये एक ईजी जो चीप क्वालिटी का होता है वैसी लॉक सिस्टम है इसका। सो ये इतना कन्वीनियंट नहीं है। तो मैं आपको अब दूसरा हेलमेट बताता हूँ जो मुझे रॉयल एनफील्ड की तरफ से ऑफिशियली फ्री मिला था जो मेरी बाइक के साथ। सो वो ये था, ये ब्लैक वाला। ये भी बहुत अच्छा लगता है, बट इसका एक प्रॉब्लम ये है कि इसके ग्लेयर्स के यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा देखने में प्रॉब्लम होती है। और इसका मैकेनिज्म प्रीवियस वाले से थोड़ा बेटर है, बट ये MT जितना डबल डीरिंग वाला नहीं है। और उसके बाद है मेरे एस्पीडा के ग्लव्स। सो ये भी बहुत अच्छे हैं, आपको अच्छा प्रोटेक्शन देंगे, आपके पूरे फिंगर्स के ऊपर इनका पूरा प्रोटेक्शन लेयर है। इसकी ग्रिप बहुत अच्छी है एंड ये थोड़ा फुल साइज़ है तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए ये भी मैं आपको पहन के बताता हूँ, आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए आपको कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद आई, कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अगर आपके पास कोई और सजेशंस हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताएं कि आप कौन सा प्रीफर करते हैं, या फिर आपके पास अगर आप कोई यूज़ करते हैं तो मुझे सजेशन दे सकते हैं।
और उसके बाद आता है मेरा जैकेट। तो जैकेट मैंने OLX से लिया था, ये किसी ने Yamaha के साथ फ्री मिला था, तो ये उसके साइज़ का नहीं था, तो वो OLX पे बेच रहा था। तो मैंने सोचा अगर अच्छी चीज़ मिल रही है सो ये मैंने ख़रीदा था। ये ऑलमोस्ट मुझे 3000 का पड़ा था, बट बहुत अच्छा है ये भी, because ये Yamaha का ओरिजिनल है तो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। हाँ, बट प्रोटेक्शन लेवल इतना हाई नहीं है, बट मुझे लॉन्ग टूरिंग के टाइम पर अगर ज़्यादा आप हैवी प्रोटेक्शन रखते हैं सो मेटल आपको थोड़ा ज़्यादा अनकंफर्टेबल कर देता है। हाँ, ये है कि थोड़ी सेफ्टी कम हो जाती है, बट इसके अंदर भी थोड़ी सेफ्टी के लिए है। इसमें आपके साइड में प्रोटेक्शन के लिए अंदर पैडिंग दी हुई है और आपके शोल्डर पे भी पैडिंग दी हुई है। ये मेरे साइड व्यू है। सो ये पीछे से कैसा दिखता है जैकेट। और उसके बाद है मेरे नी के प्रोटेक्शन के लिए। एक्चुअली मैं राइडिंग पैंट नहीं पहनता तो मैं डायरेक्टली Knee Guard use करता हूँ। और ये है हमारा जुगाड़, जी हाँ, ये है Safety Shoe. सो मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ पैसे बच सकते हैं वहाँ पैसे बचा लेना चाहिए। सो ये मैंने Safety Shoe जो नॉर्मली कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ करते हैं, ये मैं वही यूज़ कर रहा हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये यूज़ करके, मुझे कोई इशू नहीं है इससे। तो it's better कि मैं Safety Shoe वाले को ही नॉर्मल मेरी राइडिंग के टाइम पे यूज़ करता हूँ। आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। सो मैं क्या करता हूँ, जहाँ पे मेरा फ़ोन चार्जिंग होने वाला रहता है ना, मैं वहाँ पे JBL के स्पीकर को रख देता हूँ। तो बहुत अच्छा हाईवे पे लंबे टाइम पे आराम से सुकून थोड़ा म्यूज़िक आप सुन सकते हैं। और अगर आपको एक बात बताऊँ, जैसे दुल्हन होती है ना, शादी के टाइम पे उसको सजना संवरना कैसे लगता है, वैसे ही एक राइडर होता है। सो उसे ना अपने गियर्स पहनना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए मैं आपको मेरे पूरे गियर्स पहन के बताता हूँ कि मैं कैसा लग रहा हूँ। सो ये है मेरे पूरे gears, gloves, helmet, jacket, balaclava.